Hello friend, let discuss current affairs of October thirty one. Question number one, हाल ही में भारत ने मध्य एशिया में विकास परियोजनाओं हेतु एक अरब डॉलर की सहायता करने की घोषणा की। मध्य एशिया में कौन सा देश शामिल नहीं है? अभी हाल ही में एक ऑनलाइन बैठक हुई थी जिसकी अध्यक्षता विदेश मंत्री एस जयशंकर ने की और इस दौरान कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और तजाकिस्तान के समकक्षों ने बैठक में हिस्सा लिया और मध्य एशियाई देशों के मंत्रियों ने कनेक्टिविटी, ऊर्जा, सूचना प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, कृषि जैसे क्षेत्रों में प्राथमिकता आधारित विकास परियोजनाओं के लिए भारत की ओर से एक अरब डॉलर की आर्थिक सहायता की घोषणा का स्वागत किया। तो ये इंडिया ने एक अरब डॉलर दिए हैं मध्य एशियाई देशों को और जो एशियाई देशों में आपके ये मध्य एशियाई में तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, ये पांच, टोटल पांच कंट्रीज आते हैं। जबकि हम ईरान की बात करें तो ईरान वेस्ट एशिया का पार्ट है, तो ईरान इसका पार्ट नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन होगा कुछ ऑप्शन ए। यदि हम यहाँ मैप में देखें तो ये तो है आपका north, north Asia. North Asia में आपका रसिया आ जाएगा। एक है आपका ईस्ट एशिया। जो ईस्ट एशिया है इसमें आपके कंट्रीज आते हैं चीन, Hong Kong, Japan, Macau, Mongolia, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया और ताइवान। ये आते हैं आपके ईस्ट एशिया में। अगर इसकी बात करोगे यहाँ साउथ ईस्ट एशिया की, तो साउथ ईस्ट एशिया में आपका Brunei, Burma, Cambodia, Timor, Indonesia, Laos, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam, ये सब साउथ ईस्ट एशिया में आते हैं। और जो साउथ एशिया है, साउथ एशिया में आपका इंडिया आता है, इंडिया, पाकिस्तान और इधर बांग्लादेश, श्रीलंका, ये सब। और फिर साउथ वेस्ट एशिया में इसमें आपका Arab peninsula like Saudi Arabia, Yemen, Oman, ये सब कंट्रीज आते हैं। और फिर सेंट्रल एशिया, सेंट्रल एशिया में आपके ये तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, जैसे यहाँ देखते हैं जो सेंट्रल एशिया उसमें ये पांच कंट्री आते हैं आपके, कौन कौन से? कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। इसमें अभी कजाकिस्तान की राजधानी जो अभी जैसे यहाँ अस्ताना दिखा रहा है, अस्ताना नहीं है अभी नूर सुल्तान हो गई है, राजधानी चेंज हुआ है। और कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान के बीच में यहाँ लाई करता है आपका अरल सी, अरल सी का। और यहाँ देखें तो यहाँ आपका लाई करता है कैस्पियन सी, कैस्पियन सी जिसे बॉर्डर करता है आपका कजाकिस्तान और इधर से तुर्कमेनिस्तान, इधर से रसिया, एक अजरबैजान और एक ईरान, ईरान यहाँ से कैस्पियन सी को बॉर्डर करते हैं। और भी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू कि हाल ही में भारतीय मूल के बेवल रामकलवान किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो बेवन रामकलवान ये सेशेल्स के राष्ट्रपति चुने गए हैं। सेशेल्स आपका इंडियन ओशिन में और अफ्रीका महाद्वीप में लाई करता है और ये आईओसी का मेंबर भी है।
जिसका इंडिया भी ऑब्जर्वर भी बना है इंडियन ओशियन कमीशन का। यदि हम सेशल्स की बात करें, सेशल्स आपका ये रहा। सेशल्स के पास यहाँ आपका ये मेडागास्कर है और ये आपका अफ्रीका कंटिनेंट है। अफ्रीका कंटिनेंट में यहाँ आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका, जहाँ सोमालिया, इरिट्रिया, जिबूती वो कंट्रीज हैं। ये आपका मालदीव, ये इंडिया, ये श्रीलंका, और यहीं आपके रीयूनियन आइलैंड भी इसका पार्ट है। तो ये सेशल्स मतलब एच डी I के मामले में काफ़ी अच्छा इनका एच डी I है उन सब मामलों में। ये सेशल्स यहाँ देख सकते हैं, सेशल्स जिसकी राजधानी विक्टोरिया है, और अन्य में यहाँ कोमोरोस, मेडागास्कर, और ये जो यहाँ जो चैनल है इसको हम मोजाम्बिक चैनल बोलते हैं। मोजाम्बिक चैनल जो आपका यहाँ अफ्रीका कंटिनेंट और मेडागास्कर के बीच लाई करता है। सेशल्स के बारे में और बात करें तो सेशल्स की राजधानी विक्टोरिया है, मुद्रा सेसेलो रुपए है, राष्ट्रपति बेवल राम कल, कलावन है, अफ्रीका महाद्वीप में लाई करता है और पश्चिमी हिंद महासागर में स्थित है। सेशल्स जो है, Seychelles has the highest nominal per per capita GDP of any African nation. It is the first African country with an HDI score exceeding 0.8 and therefore the only country in the continent with a very high human development index. It is the one of the two countries in Asia classified as high income countries by the World Bank other than Mauritius. तो अफ्रीका में की तरफ से ये मॉरिशस और सेशल्स ये हाई इनकम कंट्रीज हैं वर्ल्ड बैंक के अनुसार। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर तीन कि हाल ही में चाँद पर किस मिशन ने पानी की खोज की है? चाँद पर पानी की मिशन सोफिया ने की है। ये सोफिया आपका नासा के द्वारा छोड़ा गया है। नासाज स्ट्रेटो, जो सोफिया की फुल फॉर्म है S O F I A, stratospheric observatory for infrared astronomy. SOFIA has confirm water on the sunlit surface of the moon. चंद्रमा की उस सतह पर इसने पानी का पता लगाया जो जहाँ सूर्य का प्रकाश भी पड़ता है। चंद्रमा के बारे में बात करें, चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है जो पृथ्वी की परिक्रमा 27 दिनों में करता है और पृथ्वी से इसका सिर्फ एक ही भाग दिखाई देता है। चंद्रमा पर पहले चंद्रयान वन ने ये बताया था कि पानी के एविडेंस दिए थे और उसके बाद इन्होंने इसे कंफर्म किया है। और यदि चंद्रमा की बात, बात करें तो चंद्रमा पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्तियों में नील आर्मस्ट्रॉन्ग और एडविन एल्ड्रिन हैं, जिन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में चंद्रमा पर कदम रखे थे और वो गए थे अपोलो 11 के थ्रू। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कट्टरपंथी इस्लामिक संस्था इस्लामिक बाराका सिटी ऑर्गेनाइजेशन को किस देश ने बंद कर दिया? तो ये बंद किया है फ्रांस ने।
देखो ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि वहाँ एक टीचर थे जिन्होंने मोहम्मद साहब का एक कार्टून बनाया था, तो वो किसी बच्चे ने शिकायत कर दी और उसके बाद ये ऑर्गेनाइजेशन ने उनका सिर धड़ से अलग करवा दिया। तो उसके बाद ये यहाँ काफ़ी मतलब उपद्रव हो रहे हैं। तो इस्लामिक बाराक सिटी ऑर्गेनाइजेशन को फ्रांस ने बैन किया है। तो चलते हैं नेक्स्ट। ये वो शहर है जहाँ बैन किया गया है, जहाँ उनका मुख्यालय था फ्रांस में। अब देखो यदि फ्रांस के बारे में बात करें तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस, और पेरिस प्रसिद्ध है कि यहाँ 2015 में पेरिस क्लाइमेट समझौता हुआ था। पेरिस फ्रांस को बॉर्डर करने वाले कंट्रीज में आपका जर्मनी, इटली, स्पेन, स्विट्जरलैंड, ये सब फ्रांस फ्रांस को मतलब बॉर्डर करते हैं, और फ्रांस को यहाँ से मेडिटेरेनियन सी से भी बॉर्डर करता है। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में मुख्यमंत्री केशु भाई पटेल का निधन हो गया, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो केशु भाई पटेल, जैसे पटेल नाम से पता चल रहा है, ये गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री थे। जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनका नेशनल यूनिटी डे भी है आज 31 अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे के नाम से मनाया जाता है, जहां उनकी प्रतिमा भी बनाई गई है। देखो केशु भाई पटेल जो एक तो उन्नीस सौ पचानवे में सीएम रहे थे एक छोटे से कार्यकाल के लिए, और फिर उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 तक गुजरात के सीएम के रूप में उन्होंने कार्य किया था। छह बार गुजरात विधानसभा के सदस्य रहे पटेल ने। 2012 में उन्होंने भाजपा छोड़ दी थी और अपनी एक राजनीतिक पार्टी बनाई थी जिसका नाम था गुजरात परिवर्तन पार्टी, लेकिन फिर से बात फिर दोबारा से बाद में ये बीजेपी में ही शामिल हो गए थे। तो इनका अभी निधन हो गया है। गुजरात के बारे में यदि देखें तो गुजरात आपका ऐसा कंट्री, ऐसा राज्य है जिसकी सबसे ज़्यादा कोस्ट लाइन लगती है, और ये बिल्कुल वेस्ट में है। गुजरात की राजधानी आपका गांधीनगर, और इसे टच करने वाले, बॉर्डर करने वाले कंट्रीज वो राज्यों में इसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र हैं, दमन दीव भी। और इंफॉर्मेशन बात करें तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, राज्यपाल आचार्य देवव्रत हैं, लोकसभा में 26 सीटें, राज्यसभा में 11, विधानसभा में एक सौ बयासी। राष्ट्रीय उद्यानों में गिर राष्ट्रीय उद्यान है, ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान है, गिरी राष्ट्रीय उद्यान जहाँ एशियाई शेर पाए जाते हैं, एशियन लॉयन के लिए फेमस है। नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध बना हुआ है, ताप्ती नदी पर उकाई और काकरापारा बांध बने हुए हैं, माही नदी पर कदाना बांध बना हुआ है, साबरमती नदी पर धारोई बांध बना हुआ है और बनास नदी पर दंतीवाड़ा बांध बना हुआ है। मुख्यमंत्री अभी यहाँ के विजय रूपानी हैं। यदि ये पर्वतों के बारे में बात करें तो यहाँ गुजरात में ये गिरनार पर्वत है, ऊपर मांडव। इसके बाद अगर हम थोड़ा सा ईस्ट चलते हैं तो सतपुड़ा पर्वत, महादेव, मैकाल, राजमहल। राजमहल आपका छत्तीसगढ़ में पड़ेगा, पारसनाथ, कैपू, कैमूर, विंध्याचल। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये आपका नर्मदा नदी जो अमरकंटक से ओरिजिनेट होती है और उसके बाद ये ताप्ती नदी जो बैतूल डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट होती है, इन दोनों के बीच में लाई करता है आपका सतपुड़ा पर्वत। तो सतपुड़ा पर्वत एक तरह फ्रोस्ट टाइप का पर्वत है और ये वैली है, नर्मदा वैली और ताप्ती वैली। तो सतपुड़ा के दक्षिण में ताप्ती नदी फ्लो होती है और नर्मदा और ताप्ती के बीच में है आपका सतपुड़ा रेंज। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में और इन्फॉर्मेशन यदि हम गुजरात के बारे में देखें तो गुजरात में देखो दो राष्ट्रीय उद्यान हैं, गिरी राष्ट्रीय उद्यान और ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ एक कांडला बंदरगाह है जो एक ज्वारीय बंदरगाह है और कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर भी दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है। अभी पीएम मोदी जी ने तीन योजनाएँ स्टार्ट की थी, जिनमें दो आपका एक सी प्लेन योजना थी, एक किसान सूर्योदय योजना थी। और मैं गुजरात हाईकोर्ट की सुनवाई का यूट्यूब पर प्रसारण किया गया है। यहाँ एक जिंक स्मेल्टर संयंत्र है जो दुनिया की सबसे बड़ी जस्ता गलाने वाली फैक्ट्री है। ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम स्टार्ट किया गया है और यहाँ राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए विधेयक भी पास हुआ है। अभी चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है कि हाल ही में दिल्ली सरकार ने ग्रीन दिल्ली ऐप लॉन्च किया, यह किससे संबंधित है? जो ग्रीन दिल्ली ऐप है ये आपका प्रदूषण से संबंधित है। ये अभी जैसे जो मुख्यमंत्री वहाँ के अरविंद केजरीवाल जी, राजधानी दिल्ली में तेजी से बढ़ते प्रदूषण के मद्देनजर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने प्रदूषण फैलने वाले फैलाने वाली गतिविधियों की शिकायत करने के लिए गुरुवार को ग्रीन दिल्ली ऐप लॉन्च किया है। अभी चलते हैं, देखो दिल्ली आपका यहाँ लाई करता है जो हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच में है और भारत की राजधानी है। दिल्ली के बारे में और इन्फॉर्मेशन देखें तो दिल्ली के अभी उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। लोकसभा में सात सीटें, राज्यसभा में तीन और विधानसभा में सत्तर सीटें, ये एक बार पूछा भी गया था। दिल्ली में दुनिया का दूसरा स्मोक टावर लगाया गया, स्कूलों को मुफ्त इंटरनेट गैजेट दिए गए और एक डेंगू मुहिम भी चलाई गई थी दस हफ्ते दस बजे दस मिनट। और ये फाइव टी प्लान भी चलाया था, testing tracing treatment team work and tracking, और एक सील्ड प्रोग्राम चलाया था कोरोना के टाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में प्रोफेसर योगेश त्यागी को उनके पद से निलंबित कर दिया गया। वह किस विद्यालय के कुलपति थे? वो दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति थे और ऐसा पहली बार हुआ है कि उन्हें पद से निलंबित किया गया है, क्योंकि था कि मतलब इनके उसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही थी, ना तो ये रिक्त स्थान भरे जा रहे थे, ना कोई खास प्रोग्रेस थी, इसीलिए इनको निलंबित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हाल ही में केंद्र सरकार ने किस पूर्वी राज्य में कर्मचारी राज्य बीमा निगम योजना को लागू किया है? तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश में किया है। जो कर्मचारी राज्य बीमा है इसका फायदा निजी कंपनियों, फैक्ट्री और कारखानों में काम करने वाले कर्मचारियों को मिलता है और ईएसआई के तहत मुफ्त इलाज का लाभ लेने के लिए ईएसआई डिस्पेंसरी अथवा हॉस्पिटल जाना होता है। तो अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री अभी पेमा खांडू, इनके बारे में देखेंगे। देखो अरुणाचल प्रदेश, इसकी राजधानी ईटानगर, और ये आपका बिल्कुल पूर्वी राज्य है भारत का। इसमें इससे जो सीमा लगाते हैं वो आपका आसाम और नागालैंड सीमा बनाते हैं। दर्रों की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में दिफू दर्रा है, जो एक तरह से इधर म्यांमार के साथ जोड़ता है। तुंगा पास दर्रा है और एक बोमडिला दर्रा है। इधर आएँगे तो सिक्किम में नाथुला दर्रा है और जिलेपला दर्रा है। इधर मणिपुर में तिजू दर्रा तिजू दर्रा है। और यदि और बात करें तो एक रिवर ब्रह्मपुत्र रिवर ओरिजिनेट होती है जहाँ मानसरोवर से। तो जब वो तिब्बत या चाइना साइड में फ्लो होती है तो उसको यारलुंग सांगपो बोलते हैं। फिर उसके बाद ऐसे आती है, यहाँ से ऐसे टर्न लेती है, फिर सदिया से असम में फ्लो होती है। इसमें दिबांग और लोहित मिलती हैं, पहले इसको दिहांग बोलते हैं। जब दोनों नदी मिल जाती हैं सदिया के बाद इसको ब्रह्मपुत्र बोलते हैं, ब्रह्मपुत्र के बाद फिर इसके बाद ये बांग्लादेश में एंटर कर जाती है, जहाँ ब्रह्मपुत्र को जमुना के नाम से जाना जाता है। वही चलते हैं, देखो। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर, राज्यपाल हैं बी डी मिश्रा, राष्ट्रीय उद्यान इसमें मौलिंग, नामदफा, और मुख्यमंत्री पेमा खांडू। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि हाल ही में सेना ने व्हाट्सएप जैसा स्वदेशी मैसेजिंग ऐप विकसित किया है। तो इसका नाम है साई। साई है मतलब secure application for the internet. देखो, आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत भारतीय आर्मी ने एक नया मैसेजिंग ऐप डेवलप किया है। इंडियन आर्मी द्वारा लॉन्च किए गए इस मैसेजिंग एप्लीकेशन को secure application for the internet का नाम दिया गया है। इस ऐप के जरिए एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पर end to end secure voice, text और वीडियो कॉलिंग सर्विस सपोर्ट की जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में विश्व बचत दिवस किस दिन मनाया गया? जो विश्व बचत दिवस है वो 30 अक्टूबर को मनाया गया। और जो विश्व बचत दिवस है, वर्ल्ड सेविंग्स डे की पहली बार 30 अक्टूबर उन्नीस सौ चौबीस को बचत, बैंक बचत के महत्व को प्रोत्साहित करने और बैंकों में लोगों के विश्वास को बहाल करने के लिए इसको पेश किया गया था। और इटली के मिलान शहर में एक अंतर्राष्ट्रीय बचत बैंक कांग्रेस के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो यही क्वेश्चन थे। और अक्टूबर के अन्य प्रमुख दिवस देखें तो 2 अक्टूबर को गांधी जयंती मनाई जाती है, लाल बहादुर शास्त्री की जयंती। 6 से 12 अक्टूबर को आपका सूचना अधिकार सप्ताह, 8 अक्टूबर को राष्ट्रीय वायुसेना दिवस, 9 अक्टूबर विश्व डाक दिवस, 10 अक्टूबर विश्व मानसिक दिवस, 16 अक्टूबर विश्व खाद्य दिवस और 30 अक्टूबर को विश्व बचत दिवस, 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस। So this was for the day, thank you.